जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सौंदर्य कारक माने जाने वाले शुक्र ग्रह के राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्र ग्रह के राशि परिवर्तन से धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो घंटी का बटन है उसे दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप तक सबसे पहले। दोस्तों शुक्र ग्रह को सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रहों में माना जाता है और वृषभ राशि में शुक्र का गोचर इस अवधि के दौरान वाणी में आकर्षण और आकर्षक व्यक्तित्व लोगों को प्रदान करेगा। लोगों में उच्च विश्लेषणात्मक दृष्टि और तार्किक वृद्धि होगी। सुंदर और रचनात्मक चीजों के प्रति भी लोगों में आकर्षण देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो लोग अध्यात्म के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उन्हें ज्ञान अर्जित करने में आसानी होगी, तो यह समय उन लोगों के लिए अच्छा होगा। शुक्र वह ग्रह है जो स्त्रैण गुणों का प्रतीक माना जाता है। प्रेम, सौंदर्य, विवाह, विलासिता को दर्शाता है और ज्योतिष में इसे शुभ ग्रह के रूप में माना जाता है। इसका मुख्य गुण जीवन, मनोरंजन और आनंद के साथ अपने पसंदीदा व्यक्ति के साथ जीवन व्यतीत करने से भी है। शुक्र जीवन के कई पहलुओं पर असर डालता है। किसी भी कुंडली में मजबूत शुक्र यह सुनिश्चित करता है कि व्यक्ति अपने जीवन में सभी विलासिता, भौतिकवादी सुखों का अनुभव करेगा। हालाँकि कमजोर शुक्र रिश्तों में असफलता, वैवाहिक कलह, आंखों से संबंधित समस्या देता है। और वृषभ राशि में शुक्र का यह गोचर 4 मई 2021 को दोपहर एक बजकर नौ बजे पर होगा, नौ मिनट पर होगा। और यह 28 मार्च 2021 ग्यारह बजकर चवालीस मिनट तक इसी राशि में रहेगा। इसके बाद मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएगा। तो दोस्तों जानते हैं धनु राशि के लोगों पर शुक्र के इस गोचर का क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। धनु राशि के लोगों के लिए शुक्र षष्ठम और एकादश भाव का स्वामी है और यह आपके षष्ठम भाव में गोचर करेगा, यानी छठे भाव में गोचर करेगा। यह भाव स्वास्थ्य, काम, दिनचर्या का प्रतिनिधित्व करता है और यह गोचर रिश्तों में झगड़े, बहस पैदा कर सकता है। आपके विरोधी भी आपको परेशान कर सकते हैं।
नौकरी पेशे से जुड़े लोग इस दौरान बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे और नौकरी में बदलाव करने के लिए भी इस दौरान आप विचार कर सकते हैं। इस गोचर के दौरान आपकी वित्तीय स्थिति मजबूत होगी, हालाँकि आपके निजी खर्चों में बढ़ोतरी होगी, तो इसलिए अपने खर्चों पर अंकुश रखना होगा, सोच विचार कर खर्च करना होगा। इस राशि के जो छात्र प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं उनके लिए यह समय अनुकूल रहेगा, अच्छी सफलता प्राप्त होगी, सकारात्मक परिणाम मिलने के इस दौरान ज़्यादा चांस रहेंगे। आपके जीवन साथी या बड़े भाई बहनों में से किसी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, जिससे आप थोड़े से तनाव में आ सकते हैं, जो आपकी चिंता का कारण भी बन सकता है। तो आपको कुछ प्रतिद्वंदियों का सामना भी करना पड़ सकता है, तो इस दौरान अपने प्रतिद्वंदियों से थोड़ा सावधान रहें, सतर्क रहें, तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। किसी की अनावश्यक बहस में ना पड़ें, तर्क वितर्क ना करें, वाद विवाद से दूर रहें, क्योंकि आप बहस से किसी भी तरह का लाभ प्राप्त नहीं कर सकते। तो यहाँ थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी और अपने आसपास की महिला रिश्तेदारों का सम्मान करें। जल जनित रोगों को लेकर जागरूक रहें, क्योंकि ऐसी संभावनाएं हैं कि आप ऐसी समस्याओं से दो चार हो सकते हैं। और अच्छे फल प्राप्त करने के लिए शुक्रवार के दिन चीनी और चावल का दान करें तो आपको अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।